ओम शांति।
शरीर निर्वाह कर्म करना अच्छा है, पर शरीर निर्वाह अच्छे से हो उसके लिए तुम्हारी प्रारब्ध भी तो अच्छी होनी चाहिए। तुमने अपना भाग्य भी तो बनाया हुआ हो जिसकी वजह से तुम्हारे कर्म श्रेष्ठ हो, तो वो भी कब करेंगे। तो श्रीमत तो Baba दे रहे हैं, पर याद ही नहीं रहे तो करेंगे कैसे? और समय बीत जाने पर पॉइंट याद आए तो फेल तो हो गए। तीन घंटे का एग्जाम होता है ना, कहीं एक डेढ़ घंटे में ही करके आ जाते हैं। कईयों को लगता है हमको सब आता है, कईयों को लगता है अब आता नहीं है, बैठ के क्या फायदा टाइम वेस्ट करना, तो वो उनकी अवस्था पर निर्भर करता है। लेकिन जिस घड़ी एग्जाम होता है उसी घड़ी तो सब कुछ कर सकते हैं ना। उसके बाद भले आपको याद आता रहे, उसका क्या लाभ, क्या लाभ? तो समय बीत जाने पर अगर पॉइंट याद आया उसका क्या लाभ? लाभ है, अवस्था तो बनी नहीं, प्राप्ति तो कुछ होगी नहीं, प्रारब्ध जमा हुई नहीं। तो सोचे ना हम सब कि हम क्या कर रहे हैं। इसीलिए Baba कहते पांच छह बार Murli पढ़नी और सुननी चाहिए। सुनेंगे तो भी अंदर बहुत अच्छे से जाती है, और पढ़ेंगे तो और स्टैंप लग जाती है। तो सुनो भी और पढ़ो भी, तब जाके हम रिजल्ट देखते हैं कि प्रैक्टिकल इस्तेमाल हो रही है, तब परिवर्तन आता है। क्योंकि Baba की रोज की Murli में डायरेक्शंस होते हैं, समझानी होती है, हमारा जीवन अच्छा बनाने के लिए ही होती है ना। और जीवन कौन अपना बुरा चाहता है? कोई नहीं चाहता है। हर एक को चाहिए मेरा जीवन बहुत अच्छा स्मूथ और एकदम उसमें कोई भी ऊपर नीचे ना हो। तो उसके लिए Baba जो श्रीमत देते हैं उसको कितना अप्लाई करते हैं। जो Baba कहे वो मैं कर सकूं, उसके लिए पहले याद भी तो आना चाहिए Baba कह क्या रहे। आप कहेंगे जो Baba कहेगा ना वो मैं करूंगा, पर Baba ने कहा क्या है जो आप करेंगे, याद भी तो आए ना। तो इसीलिए कहा बच्चों को Murli अच्छी तरह से पांच छह बार पढ़ना व सुनना चाहिए, तभी बुद्धि में बैठेगी और खुशी का पारा चढ़ेगा। माया घड़ी घड़ी याद बुला देती है, इसमें कोई हट आदि करने की बात नहीं। फुर्सत मिली, अच्छा Baba को याद करना है, कछुए में सल फुर्सत मिल गई, बस ऐसे करो।
कहीं भोजन करते हैं, टीवी देखते हैं, इससे अच्छा Murli देख लो, वो लगा लो कान में। टीवी भी तो देखते ही हो, नहीं तो क्या करो, टीवी देखने के बजाय कान में Murli लगा लो। या टीवी देखने का इतनी आदत पड़ गई तो सामने Murli चला लो। ये तो खुद को देखना है कि मैंने अपने आप को बारंबार Murli से कैसे जोड़ना है, कैसे मुझे अपनी उन्नति करनी है, ये तो खुद को ही देखना है। प्रैक्टिस होगी तो ही तो अच्छा होगा ना। अब कोई खिलाड़ी भी हो, बिना प्रैक्टिस किए क्या मैदान में उतर आता है? अब हमारी प्रैक्टिस ही नहीं होगी श्रीमत लेने की और समझने की, तो परिवर्तन कैसे होएगा? अब इसमें ये तो नहीं कह सकते कि सब कुछ Baba ही कर रहा है, माया Baba ही भेज रहा है। ये तो हमारी अवस्था ऊपर नीचे हुई है क्योंकि डायरेक्शन पालन नहीं किए हैं, तो इसीलिए अवस्था ऊपर नीचे हुई है। अवस्था बन सकती है अगर डायरेक्शन पालन करें तो, तो वो करो। नहीं, इस समय तो बहुत सारे साधन हैं, बहुत सारे तरीके हैं अवस्था बनाने के, इसीलिए लास्ट सो फास्ट जा सकते हैं, पर फास्ट जाने के लिए, फर्स्ट आने के लिए कदम भी तो उठाना पड़ेगा ना, और उसके लिए बहुत सारे तरीके हैं। पहले इतने तरीके नहीं थे, अभी बहुत है। तो ये कोई हठ योग नहीं है, ये कोई हट नहीं। फुर्सत मिली, अच्छा Baba को याद करना है, कछुए में सर।